को सैलरी नहीं मिली है।
भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने कहा है कि छह महीने पूरे होने पर आंदोलन को नई धार दिए जाने की तैयारी कर ली गई है।
मैं उन सबका धन्यवाद करता हूँ, डॉक्टर्स का, नर्सेज का, पैरामेडिकल स्टाफ का। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, हमारा स्टाफ, हमारे जो मेयर साहब हैं, जो हमारे और लोग हैं, फाइनेंस के हैं, वो सब कोशिश कर रहे हैं कि हम जल्द से जल्द उनको वेतन दें, क्योंकि इतने बुरे हालत में भी सही वक्त में काम कर रहे हैं।
इसके लिए नया नारा तैयार किया गया है। नए नारे में कहा गया है कि जिंदा है तो दिल्ली आ जा। उन्होंने कहा कि कोरोना काल खत्म होने के बाद गांव-गांव जाकर इस बात को पहुंचाया जाएगा कि जिंदा रहना है और जमीन बचानी है तो दिल्ली आकर आंदोलन किया जाए।
इनके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ।
जिंदा रहना, जमीन बचानी तो आंदोलन करना पड़ेगा। जिंदा है तो दिल्ली आ जा। ये नारे के साथ में कोविड के बाद में हम गांव में जाएंगे। जिंदा है तो दिल्ली आ जा, जमीन बचानी तो दिल्ली आ जा, ये नए नारे आएंगे। अब
उन्होंने आगे कहा कि सरकार की तरफ से अभी कोई बातचीत नहीं की गई है। हमने सरकार को चिट्ठी लिख दी थी, लेकिन सरकार ने अब तक हमसे कोई बात नहीं की है। उन्होंने कहा कि हम बात करने के लिए तैयार हैं, सरकार जब चाहे बात कर ले। उन्होंने एक बार फिर चेतावनी दी है कि आंदोलन खत्म नहीं होगा। चेतावनी भरे अंदाज में राकेश टिकैत बोले कि इसे शाहीन बाग का आंदोलन ना समझा जाए।
आगे क्या आप इसको डरा के, धमका के, डंडा दिखा के इसको भगा दोगे? नहीं, ये घर जाएंगे। ये वैचारिक क्रांति है और जो क्रांति विचार से उत्पन्न हुई हो वो विचार से ही खत्म होगी। ये गलतफहमी सरकारें निकाल दे अपने दिमाग में से कि ये किसान वापसी चला जाएगा। आपने एक फोन कॉल का, आपने नंबर नहीं दिया, हमने चिट्ठी भेजी, बातचीत वहां से ही शुरू होगी जहां पे खत्म करी थी। आप बातचीत करना है तो कर लो, आज कर लो, दो महीने में कर लो, छह महीने में कर लो, दो हज़ार बाईस में कर लेना, तेईस में कर लेना, चौबीस में कर लेना। बातचीत तो जब वे शुरू करेंगे जब ही तो करेगा मोर्चा भी। पहले तो बातचीत शुरू होगी ना कि सरकार क्या चाहती है। हमने अपना प्रपोजल दे दिया, हम बात को तैयार है, बात करो। लोग जी आप शाहीन बाग का आंदोलन पिछले साल कोरोना काल में खत्म करवा दिया था, तो इसलिए कहना पड़ा कि शाहीन बाग नहीं है, न इसको शाहीन बाग समझना, ये किसानों का आंदोलन है।
बॉबी गोस्वामी, ETV Bharat, गाजियाबाद।